हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके YouTube channel invest forever में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, यहाँ पर एक प्लेलिस्ट बना रखी है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है technical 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 analysis. Okay, तो यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस में आज एक वीडियो और ऐड होगी जिसे हम आपने थंबनेल में देख ही लिया है। क्या कहते हैं इसे? इसे Doji कहते हैं। ओके, Doji, Doji आपने यहाँ पर बहुत सारे चार्टों में देखी होगी। इस तरीके का एक चार्ट पैटर्न दिखाई देता है। ओके, इसके टाइप्स होते हैं इस तरीके के, या चार्ट पैटर्न आपको दिखाई देता है। तो इसे क्या कहते हैं? इन्हें हम Doji कहते हैं। ओके, और ये Doji किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से यहाँ पर आपको उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ट्रेड लेना है, क्या एक्चुअली आपको करना चाहिए, उस सब चीज़ों से यहाँ रिलेटेड हम आज बात करने वाले हैं। तो लास्ट तक वीडियो को देखिएगा ताकि आपकी कंफ्यूजन और आपके सारे के सारे सवाल इस पर्टिकुलर वीडियो में खत्म हो जाए। तो Doji यहाँ पर देखिए, पहले सबसे पहले जब भी Doji बने कहीं पर भी, चाहे ऊपर चाहे नीचे या कहाँ कहीं पर भी, तो याद रखिएगा ये एक कंफ्यूजिंग कैंडल होती है। कंफ्यूजिंग क्या? कंफ्यूज करती है ये सेलर्स को भी, कंफ्यूज करती है बायर्स को भी। ये बताती है कि मैं ऊपर जाऊंगी या नीचे जाऊंगी। ओके, तो ये ट्रेंड रिवर्सल का संकेत देती है। अगर चीजें नीचे आ रही है, ओके, नीचे आ रही है गिर गिर के, और इस तरीके की कोई Doji बन जाती है, ओके, तो यहाँ पर आपको एक एंट्री का मौका मिल जाता है। ट्रेंड रिवर्सल बताती है कि ऊपर जाऊंगी। और इसी तरीके से अगर अप ट्रेंड चालू है, अप ट्रेंड में अगर Doji बन जाती है और इस, याद रखिए, फिर उसके बाद कोई इसका बाद रिवर्सल का पैटर्न पता चलता है कि यहाँ से रिवर्सल होने वाला है। जो अप ट्रेंड था अब वो डाउन ट्रेंड में चेंज होने वाला है। तो इसलिए Doji की तरफ आपको क्या करना है, ध्यान देना है हमेशा। तो Doji का मकसद क्या है? तो देखिए क्या, कैस, किस तरीके से पता चले कि Doji है, तो इस तरीके का क्रॉस हो, ओके, या फिर इस तरीके का यहाँ पर क्रॉस हो, या फिर इस तरीके का एक छोटा सा यहाँ पर बॉडी हो और एक लंबी शेडो हो या विक हो, एक लंबी शेडो ऊपर नीचे कहीं पर भी हो, तो उसे हम Doji कहते हैं। ओपन क्लोज ऑलमोस्ट यहाँ पर सेम होता हुआ दिखाई देता है इनका। ऑल Doji colourless में होती है। ओके, यहाँ पर ये रेड भी हो सकती है, ग्रीन भी हो सकती है, तो कलर कभी भी मैटर नहीं करता कि रेड बन गया तो गिरे गई, ग्रीन बन गया तो भागे गई, ओके, मैटर नहीं करता। As well as buyers and sellers दोनों के दोनों यहाँ पर क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे कि मैं बता रहा था कि या तो ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी। यहाँ पर एक्युमुलेशन या ट्रेंड चेंजर का यहाँ पर होता है, जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि अप ट्रेंड चालू है, Doji बन गई तो डाउन ट्रेंड का संकेत मिलता है, डाउन ट्रेंड चालू है, Doji बन गई तो यहाँ पर अप ट्रेंड का यहाँ पर संकेत होता है। और यहाँ पर traders अलर्ट हो जाते हैं। ओके, इन पॉइंट्स को एक बार लिख लीजिएगा स्टॉप करके, ताकि आपको पता चले कि traders क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, पता नहीं चलता बाई करें या सेल करें। और इस तरीके से यहाँ पर ये दिखाई देती है। चार टाइप होते हैं इसके, एक तो कॉमन हो गई, या फिर तीन टाइप कह दीजिए, एक लॉन्ग लेग्ड हो गई, एक लंबी लेग होती है यहाँ की तरफ या उधर की तरफ ऊपर की तरफ, एक ड्रैगन फ्लाई होती है, एक ग्रेवस्टोन होती है। ड्रैगन फ्लाई क्या होती है, ग्रेवस्टोन क्या होती है, आगे मैं वीडियो में बताऊंगा, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि वीडियोस मिले, और वीडियोस को लाइक कमेंट शेयर जरूर किया करें।
ताकि आपको चीजें सीखने का मौका मिले। प्लेलिस्ट है, वीडियोस जाके देखिए, जितनी वीडियोस मेरी देखेंगे याद रखिए आपको ये वीडियोस परफेक्ट बना के छोड़ेंगी। तो परफेक्ट बनना है अगर स्टॉक मार्केट में तो जाके इन वीडियोस को जाके एक एक करके देखिए, चाहे पुरानी हो नहीं हो, मैटर ही नहीं करता। और हमारे एक मैम है जिन्होंने यहाँ पर अगर आप देखें, मैंने आपको बताया भी था कि किस तरीके से उन्होंने अच्छा खासा पैसा हमारे Whatsapp group में ऐड होके कमाया और उसके बाद हमारे कोर्स को ज्वाइन भी किया है। हमारा कोर्स क्या है तो यहाँ पर देखिए फंडामेंटल टेक्निकल रिसर्च सब कुछ सिखाई जा रही है। फिफ्टीन थाउजेंड में वन टू वन क्लासेस, जितने क्वेश्चन है उतने क्वेश्चन आप पूछिएगा, जितना मेरे पास नॉलेज है वो नॉलेज मैं आपको यहाँ पर दूंगा। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven contact कर लीजिए ताकि यहाँ पर चीज़ें यहाँ पर आपको पता चले, चीज़ें समझ में आए। कोर्स की जानकारी ले लीजिए, आपको पूरा सिखाया जाएगा। यहाँ पर जब इस कोर्स को करने के बाद आप निकलेंगे तो अच्छे अच्छे स्टॉक जैसे मैं यहाँ पर चूज करता हूँ और उसके बाद भागते हैं। यहाँ पर पॉनीरॉइड कल बनाया, आज चौदह पर सोलह परसेंट ऊपर, तो इसी तरीके के वो स्टॉक्स भी आप, आप जब चूज करेंगे भागते हुए नजर आएंगे। फिर आपको किसी की तरफ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ग्रुप में भी ऐड हो जाइए और जो एक तारीख से पहले कोर्स को ज्वाइन करेगा उसको एक महीने का Whatsapp group फ्री है। बाकी वो चार्जेबल है और चार्जेबल भी इतने छोटे हैं कि आ, लोग यहाँ पर ऐसे ही खर्च कर देते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो Doji से रिलेटेड हम बातें कर रहे हैं। तीन तरीके की Doji होती है, लॉन्ग लेग, ओके, कहीं भी बन सकते हो ऊपर नीचे, ड्रैगन फ्लाई और ग्रेव स्टोन। जैसे कि ड्रैगन फ्लाई कह रही है, ड्रैगन फ्लाई मतलब उड़ने वाली। अगर ये कभी डाउन ट्रेंड में इस तरीके की ड्रैगन फ्लाई बन जाती है और हाई निकलता है तो याद रखिए हम यहाँ पर ट्रेड लेते हैं और ड्रैगन फ्लाई का मतलब है कि चीजें ऊपर जाना, तो यहाँ पर चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देती है। और ग्रेव स्टोन मतलब जो कब्र का पत्थर होता है उसे हम ग्रेव स्टोन कहते हैं। इसका मतलब क्या है कि इसका जैसे ही लो टूटा, ग्रेव स्टोन मतलब नीचे दबा रहा है, तो जैसे ही अप ट्रेंड में होता है, अप ट्रेंड में अगर इस तरह की कैंडल बन जाए और जैसे ही डाउन टूटता है तो याद रखिए क्या होता है, चीजें नीचे जाती हुई दिखाई देती है। इसमें ट्रेंड रिवर्सल जिसे कहते हैं वो ट्रेंड रिवर्सल होता है। और इसी तरीके से लेग लॉन्ग लेग ऊपर जैसे ही यहाँ पर निकलेगा तो हम ऊपर की तरफ देंगे और अगर नीचे की तरफ यहाँ पर लॉन्ग लेग है तो नीचे वाला निकलेगा तो नीचे की तरफ हम देंगे। तो दोनों इसी तरीके से है, बट स्टॉप लॉस का ध्यान देना है। स्टॉप लॉस कब, अगर हम इस ड्रैगन फ्लाई में ले रहे हैं तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा इसके लो से थोड़ा सा नीचे, और ग्रेव स्टोन में ले रहे हैं तो इसका जो हाई, जो इसका हाई है उसके थोड़ा सा ऊपर। तो किस तरीके से काम करती है, होप आपको यहाँ पर समझ में आई गई होगी कि ड्रैगन ये डोजीज किस तरीके काम करती है। तो यहाँ पर देखिए एक एक करके मैं बताता हूँ। तो यहाँ देखिए ये एक लॉन्ग लेग Doji है, ओके, जैसे ही इसका देखिए लो निकला, आपने एंट्री ली, चीजें नीचे आती हुई दिखाई दी। तो ये Doji इस तरीके से काम करती है। ट्रेंड रिवर्सल हुआ, इसके बाद नीचे आई, यहाँ देखिए फिर Doji बनी, ओके, और फिर इसका हाई निकला तो यहाँ पर देखिए फिर ऊपर गई। तो ये क्या बता रही है, ट्रेंड रिवर्सल को बताती हुई दिखाई देती है। यहाँ पर आपको हर एक चार्ट में इस तरीके से ट्रेंड रिवर्सल दिखाई देगा। यहाँ देखिए फिर एक Doji बनी, लो टूटा, चीजें नीचे आती हुई दिखाई दी, हाई को स्टॉप लॉस रखा, ट्रेंड रिवर्सल। देखिए ट्रेंड रिवर्सल हुआ कि नहीं हुआ। इसी तरीके से यहाँ पर और भी आप देखेंगे तो अप ट्रेंड और डाउन ट्रेंड में देखना, देखिए अप ट्रेंड, फिर यहाँ पर Doji बनी, चीजें फिर नीचे आती हुई दिखाई दी।
<coughs> तो इसी तरीके से यहाँ पर देखिए ये भी एक Doji की तरह है, यहाँ पर इसका हाई निकला, चीजें ऊपर गई। तो ये Doji यहाँ पर आपको ध्यान देना है, तो आपको ऊपर मतलब रेजिस्टेंस, नीचे सपोर्ट। तो ये देखिए यहाँ पर बनी है एक Doji. आप सोचेंगे कि इसका लो निकले, देखिए लो तो सबसे पहले टूटा ही नहीं है, हाई गया ऊपर गया। दूसरी बात यहाँ पर क्या है, ये यहाँ पर सपोर्ट पे बनी है, तो सपोर्ट पे नहीं रेजिस्टेंस, मैंने कही है ऊपर। अप ट्रेंड में बनेगी तब इसका मतलब होगा, डाउन ट्रेंड पे नहीं। तो यहाँ अप ट्रेंड में अगर ऐसे बन जाती है, यहाँ देखिए ये अप ट्रेंड में यहाँ पर इस तरीके की Doji बनी, लो टूटा, चीजें नीचे आई, है ना। तो आपको ये चीजें ध्यान रखनी है कि कहाँ पर Doji बन रही है, उसके अकॉर्डिंग इन Doji का काम होगा। अगर आप यहाँ पर सोचेंगे कि यहाँ Doji बन गई अब ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, ऐसा नहीं। आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि Doji बन कहाँ रही है, उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे तो पैसा यहाँ पर आपका बनता हुआ नजर आएगा। होप आपको ये Doji समझ में आई होगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को SBSCRIBE करें और इसी तरीके की कैंडल को सीखने के लिए और बहुत सारी चीजों को सीखने के लिए कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। बहुत बेहतरीन तरीके से एक एक करके सीखेंगे, आगे बढ़ेंगे और पंद्रह हजार रुपये कोई बड़ी बात नहीं है, लोग यहाँ पर साठ सत्तर हजार रुपये लेते हैं। So thank you so much, God bless.